हेलो दोस्तों मैं सोरंबलिक आप सभीगा टोपिक स्टडी में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज रीजिनिंग के टोप 500 कोशन सीरीज का एक और नया पार्ट हम देखेंगे जिसमें हम रीजिनिंग के कुछ इंपोटेंट कोशन डिसकस करेंगे तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक दिखेगा अपने दोस्तों को सेर जरू करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प होते रहे लाइक करिएगा जरूर ताकि मुझे भी मोटिविशन मिलते रहे आपके लिगतार वीडियो बनाने के लिए अगर आप साथे इसी तरीक से आपको डेली रीजिनिंग की वीडियो मिलते रहे साथी साथ मैत और ओनलाइन टेस्ट की भी वीडियो मिलते रहे तो नीचे रैड कलके बटन को दबा करके बैल आइकन को ओन कर लेना होगा आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुचना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों इससे पहले जितने भी रीजिनिंग की वीडियो अपलोड हो चुकी है उनका मैंने प्लेलिस्ट बना के नीचे डिस्क्रेप्शन बोक्स में लिंक दे दिया और इससे पहले मैंने नंबर स्रीज की जो आपको वीडियो प्रोड कराए थी अगर आपने उन नहीं देखिया तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रेप्शन बोक्स में दे दूँगा वहां से जागे आप देख लेना तो देखे पहला कोशन है आप इसको ट्राई कर सकते हैं पूछाए यहाँ पर क्या आएगा ठीक है तो एक बट्राई करके देखिये तो देखिये इसमें बहुत ही सिंपल सी एक स्रीज चल रही है ठीक है इन दोनों के बीच में डिफरेंस आपका 2 का है इन दोनों के बीच म आपका यू हो जाएगा तो यहाँ पर आपका क्या आएगा ओ यानि की option series the right answer तो यह तो बहुत simple सी series हो गई बहुती rare case होता है कि एक जाम मैसी series पूछी जाती है ठीक है तो यह starting है अभी बहुत सारे type की question है तो वीडियो का end तक देखते रहिए चले next question पर चलते है question number 2 अब देखे यह वाली जो series होती है इसमें आपको दिख रहा होगा a तो fix हो रखा है तो a तो बेलकुल आपका fix ही रहेगा तो इसको तो आपको change ही नहीं करना है अब यहाँ पर अगर मैं देखू c और e के बीच में कितने का difference है plus 2 का मेरे को आ रहा है फिर e और g के बीच में भी plus 2 का difference नजर आ रहा है g से i के बीच में भी plus 2 का difference आ रहा है i और next आपका plus 2 करेंगे तो i में तो आपका क्यों जाएगा k यानि कि हाँ पर किया आपका correct answer हो जाएगा तो यह इस तरीके से आपके बहुत सारी questions जो भी बड़ जब एक एक को छोड़के series को चलाते है तो इस टाइप के questions थोड़े अच्छे level के बन जाते है ठीक है चले next question पर देखते है अभी चलके question number 3 को आप खुद try करके देखेगा और आप इसका right answer कितने student कर पाते हैं वो मुझे comment box में अपने नाम से इतलिक के बताएगा ठीक है अगर मैं इस question की बात कुर तो इसमें भी एक के एक नंबर छोड़के चल रहा है देखे जैसे यह आपका पहले नंबर पर आता है यह आपका 5 यह नंबर पर आता है तो difference कितना है यह प्लस 4 का वैसे प्लस 4 आपका next चलेगा वैसे ही प्लस 4 आपका next चलेगा वैसे ही प्लस 4 प्लस 4 और next आप प्लस 4 करेंगे तो क्या आजेगा y आपका आजेगा आप u में प्लस 4 करेंगे तो y आजेगा वैसे ही आपको चलना है यह आपके d से h में देखे कितना difference है? प्लस 4 का यानि कि प्लस 4 यहां पे चल रहा है प्लस 4 यहां पे चल रहा है प्लस 4 यहां पे चल रहा है और प्लस 4 यहां पे चलेगा और प्लस 4 यहां पे करेंगे तो यहां पे X आ जएगा T में आपने प्लस 4 किया तो X आ गया तो यहाँ पर right answer क्या होगा xy तो option is the right answer तो आपने इस series में देख लिया होगा कि किस तरीके से यह series चलती है जब आप direct series करते हैं यानि कि a में आपने कुछ plus कर दिया फिर direct मतलब उसके बीच में कोई भी alphabet नहीं छोड़ा जाता है पर जब बीच पीच में छोड़के चलता है जैसी यह वाला छोड़के चल रहा है तो यह series थोड़े अच्छे level की होती है और इसमें क्या होता है बच्चे को अगर नहीं पता है कि छोड़के ऐसे series में plus 2, plus 4, plus 5 चल जाता है तो वो बहुत दिर तक मतलब confused रहेगा ऐसी exam and question exam में देता है ठीक है? चले next question पर चलते है question number 4 अब इस question को देखिए आप 4 को और try करके देखिए अब इसमें भी एक alphabet बीच में छोड़के चल रहा है अगर A और B की मैं बात करूँ तो plus 1 चल रहा है A से B, B से C, C से D, D से E, E से F, F से G ठीक है? तो F से G तक आप पहुँच गए अब उसके बाद अब ये तो आपका सीधी हो गई ठीक है? एक एक छोड़के अब इसमें अगर मैं उपर की बात करूँ तो इसमें minus चल रहा है minus क्या चल रहा है? Z से Y में आपने एक minus किया तो एक पीछे आ गया फिर एक पीछे आ जाएगा फिर एक पीछे आ जाएगा एक पीछे आ जाएगा एक पीछे आ जाएगा यानि कि सभी में minus minus आपका चल रहा है U से आप minus 1 करेंगे तो आपका आई आजाएगा ठीक है तो यहाँ पे आपका आई आजाएगा यानि कि option sorry यह आपके t आजाएगा यह उसे पहले तो t आएगा ना तो t आपका ओजाएगा option 3 is the right answer I hope कि आपको यह question समझ में आ रहा होगा ठीक है नीचे plus 1 चल रहा था इसमें और इसमें उपर माइनस आपका 1 चल रहा है ठीक है तो चलिए next question पे चलते है I hope कि आपको यह question भी समझ में आ गया होगा question number 5 देखे अगर question number 5 की मैं बात करूँ तो इसमें आपकी क्या सीरी चल रही है आप खुड try करके देखिए e से i पे अगर हम जाएंगे तो कितना जाएंगे plus 4 करेंगे plus 4 इसमें चल रहा है i से m में जाएंगे यानि कि पहला alphabet पहला alphabet से ही relate करता है जो यह pair दो-दो लिख है तो इसमें आपका plus 4 करेंगे m आजएगा अब m में आपने plus 4 किया तो आपके q बन जाएगा ठीक है तो यहाँ पे q आगया फिर next अगर मैं बात करूँ n और r की तो इसमें भी आपका plus 4 चल लए तो n से r में गए हम plus 4 कर लिया r से v में गए उसमें भी plus 4 कर लिया और v में हमने plus 4 किया तो आपका क्या हो जाएगा z हो जाएगा तो q और z आपका यहाँ पे right answer हो जाएगा q z यानि की option a is the right answer तो अब आपको यह series समझ में आ रही होगी अब आपको एक चीज में बता देता हूँ अगर आपको alphabet के numbers नहीं पता है उनके opposite words नहीं पता है और difference नहीं पता है patrol पूरा वही है कि अगर आपको alphabet numbers याद है कि a पहले number पे आता है b दूसरे number पे आता है c ती से number पे आता है अगर यह याद नहीं है तो यह याद कर लीजे इसकी मैं एक trick आपको बता देता हूँ अगर आप इस तरीके से 10 से 15 बार लिखते हैं याद भी हो जाएगा और एक practice बन जाएगा अगर आप exam में जाके उसको वैसे लिखते हैं तो एक मतलब जल्दी से जल्दी question होने के chances आपके बन जाते हैं आपको क्या करना है a से m तक और m के नीचे n लिखना है और n से z तक इस तरीके से पूरी a, b, c, d लिखनी है उनके उपर 1, 2, 3 डाल लेना है 1, 2, 3 इस तरीके से तो इससे क्या होगा अगर आप 10 से 15 बार इसको लिखते हैं तो याद होने के chances भी हैं अगर याद भी नहीं होते हैं तो इससे क्या होगा आपको apposite word साथ इसाथ इनके alphabets आपको मिल जाते हैं ठीक है यादिक इनके numbers आपको मिल जाते हैं तो इस condition में जब exam में आप बैटके question solve कर रहे होते हैं तो इससे बहुत help मिलेगी अगर आप ये आपके पास एक paper पे लिखा होगा ठीक है तो D और G के बीच में अगर मैं देखू यहाँ पे पहले से पहले alphabet के इसमें देख रहा है मुझे plus 3 का difference ठीक है plus 3 इसमें चल रहा है G से K में अगर मैं देखू तो इसमें plus 4 का मेरे को difference नजर आ रहा है फिर मुझे 3 का difference नजर आ रहा है फिर मेरे को plus 4 का difference आ रहा है फिर मेरे को plus 3 का difference मिलना चाहिए तो यहाँ पर plus 3 plus 4 plus 3 plus 4 plus 3 करेंगे R में आप plus 3 करेंगे तो क्या आजएगा आपका U बन जाएगा तो यहाँ पर आपका पहला U मिल जाएगा अब आप यहाँ भी देख सकते हैं कि U कितने में हैं तो यहां पर u इसमें भी है तो आप यहां से तो decide नहीं कर सकते कि option a दूसरा होगा या तीसरा होगा फिर आप next को भी check करेंगे next मैं आपने देखा f से j में गए तो difference कितने का है 4 का है तो plus 4 इसमें चल रहा है फिर j से m में गए तो plus 3 का difference तो plus 4 plus 3 plus 4 आप करेंगे तो q आजाएगा plus 3 करेंगे तो t आजाएगा फिर आप plus 4 करेंगे तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा plus 3 आपने किया plus 4 आपने कर दिया उसके बाद आपका x आजाएगा t में आपने plus 4 किया तो x आजाएगा तो x और u आपका right answer हो जाएगा ठीक है वही यहाँ पे देखे starting plus 3 से थी यहाँ पे starting plus 4 से होगी plus 3 plus 4 plus 3 plus 4 plus 3 फिर यहाँ पे चल देखे आपका plus 4 plus 3 plus 4 plus 3 plus 4 तो आपका यहाँ पे x आ जाएगा तो u x is the right answer तो यहाँ आनके option 2 is the correct answer आई hope कि आपके shit आ यह question समझ में आगे होगा देखे question number 7 को हम देखते हैं इसमें आपको आपसे सबसे पहला ही pair पूछ लिए गया है तो सबसे पहले pair पूछने के लिए आगे के सारे relation आपको पता होने चाहँ जाए आगे के relation को पता करने के लिए क्या करना है कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पे देखिए इस question पर मैं यहाँ पे आपको अच्छे समझा सकूँ आपको यहाँ पे अलपबेट के numbers बता हो ने चीए यह पहला लास्ट वाला pair यह उससे पहला pair यह आपको बताना है इस सारे pair तो question में ही दिए गए है तो यहाँ पे i को देखा जाए तो 9 नंबर पे है t आपका 20 नंबर पे है e आपका 5 नंबर पे है p आपका 16 नंबर पे है मतलब 16 नंबर पे आता है तो यहाँ पे देखिए अगर मैं 9 में plus करूंग 11 तो 20 आ गया मैं पीछे से solve करते भी लेके आ रहा उसी तरीके से आपको 12 में करना है 12 में आपने प्लस 11 किया तो 23 में से आपने मैनस 15 किया तो 11 ओ गया प्लस 11 किया तो आपका 22 और 22 में से माइनस 15 किया तो आपका जी आ गया तो इस तरीके से आपको इस सिरीज बनती है तो राइट आंसर क्या बन गया आपका ADG ADG is the right answer तो आप देख सकते हैं कौन सा option यहापे आएगा option 3 is the right answer I hope कि आपको इस question समझ में आगया होगा next question पे चलता है question number 8 देखें तो इसमें भी एक सिरीज चल रही है अगर आप इसको देखें S से Q पे जाएंगे S से Q के बीच में क्या difference है minus 2 का Q से N के बीच में भी आपका minus sorry minus 3 का difference है और N से J में आपका minus 4 का यानि कि minus 2 minus 3 minus 4 next आपका कौन सा आण चीए minus 5 अगर आप J में से minus 5 करते हैं तो क्या आजेगा आपका E आजेगा तो यहाँ पे आप E लिख देगे ऐसे आपको यहाँ पे चल रहा होगा plus 2 अब उपर की साड़ी चल रहा है यानि कि next वालों में plus 2 J से plus 2 करेंगे M M से plus 2 करेंगे तो Q Q में plus 2 करेंगे तो V तो यहाँ पे E और V आपका right answer आजेगा यानि कि option A is the right answer I hope कि sorry E और V यानि कि option 2 होगा यह नहीं होगा E और V आएगा तो option 2 is the right answer I hope कि आपको यह question भी समझ में आगे होगा ठीक है अब next आपका देखे next type के question है question number 9 है इसमें आपको यह लगाना है रक्सा करना, दबाव, रहात, वर्सा और बाड यह एक series में आपको लगाना है अब यह question भी आपने देखे होंगे कई बर exam में आते हैं तो देखे सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो दूसरा यानिकी दबाव उपनेगा दबाव बनने के बाद में आपका वर्सा होगी, ठीक है वर्सा होने के बाद आपका बाड आएगी बाड होने के बाद में आपका रक्सा करना होगा और उसके बाद रहात होगी तो ये कुछ इस तरीके से सिक्वेंस में होगा सबसे पहले क्या हो दाब यानि कि तू पहले आ गया उसके बाद आपका क्या हुआ दवाब के बाद आपका वर्सा होगी दवाब बनती है उसके बाद वर्सा होती है यानि कि फोर आ गया उसके बाद रक्सा के बाद क्या होगा आपका बाड़ा आजाएगी अगर जब वर्सा होगी तो बाड़ा आजाएगी तो आपका तीसरा हो जाएगा ठीक है यानि कि पाँचवा तो दूसरा चोथा पाँचवा आपका ही हो गया यानि कि अभी तक तुछ चल रहा है तो उसके बाद आपका फिर क्या होगा रक्सा करना होगा और रक्सा करने के बाद में रहात हो आएगी इसका मतलब आपका option 3 right answer हो जाएगा I hope कि आपको यह question समझ में आगया होगा next question पे चलते हैं question number 10 इसमें देखिए one से three तक तीन question है और इसमें पुछागा है ने मिलिकित परती एक person में उस सब्द को ग्याद कीजिए जो सब्द को उसकी विवस्था के अनुसार पहले स्थान पर आएगा यानि कि सब्द को dictionary में जब भी आप word find out करते हैं उसके साब से पहले number पे हाँ पे कौन सा आएगा तो इसको find out करने के लिए सबसे पहले मैं आपको एक तरीका बताता हूँ बहुत simple है आप जो सबसे सबसे पहला word होगा क्या होगा A होगा तो A सभी में है तो इससे तो नहीं पता चल रहा है कि कौन सा होगा उसके बाद आप क्या देखेंगे B A के बाद B आएगा फिर B B यहाँ पे B भी सभी में है उसके बाद फिर दुबारे से अगर A आ रहा है तो वही सबसे पहले आएगा फिर A भी इसमें कितनों में है यह आपका इसमें होगा यह तो हट जाएगा फिर आपका देखें कौन सा पहले आएगा S यानि कि यह तो आगे चला गया A B A A B C तो इसका मतलब C पहले आ सकता है A B T भी आगे चला जाएगा C से यह तो पहले हटी चुका था फिर A B S इसमें भी S आगे यह भी हट जाएगा इसमें कि option 3 write-down से हो जाएगा वैस समझे ना मैं क्या चीज़ बता रहा हूँ आपको आपको सबसे पहला word देखना है सबसे पहला word सभी में common है दूसरा word भी common है तीसरे वाले में A A A 3 में common है 4 में common है तो यह भी आपका अभी तक तो same चल रहा है उसके बाद आप देखेंगे कि कौन सा word पहले आता है S से, S, C, S और T में कौन सा पहले आएगा C आएगा ना तो इसका मतलब 3 आपका रहे टन से हो जाएगा अगर आप dictionary में देखते हैं तो यह पहले मिलेगा इन सभी word से ठीक है चले, और next question देखते है यह सारे मैंने आपको पहले से इसमें answer भी दे रखे हैं इस PDF को बताऊँगा कहां से आप download कर सकते हैं अगर मैं इस question की बात करूँ तो इसमें भी आप कुछ इसी तरीके से देखेंगे तो O, M, P, G, P में सबसे पहले कौन सा आएगा तो भाई सबसे पहले G आएगा अगर सबसे पहले आपको G नजर आ रहा है तो क्योंकि G के बाद O, M, P यह सब बाद के हैं तो बस यही आपका राइट answer हो गया तो इस तरीके से कही questions तो मतलब देखते ही सोल हो जाते हैं फिर यहाँ पे कुछ questions पुझा रहें ने मिलिकित परतियक परसन में उस सब्द को ग्याद कीजिए जो सब्द को उसकी यज़ता के अनुसार अंतिम इस्थान पर आएगा जो सबसे last में आएगा वो आपको देखना है L, R और V की में बात करूँ तो V सबसे last में आएगा Q, U, A तो सभी में common है तो Q, U, A से नहीं पता चलेगा कि कौन सा पहले गया कौन सा बात में आएगा बट V इसमें आपका सबसे बड़ा है R, L और R से V सबसे आगया आएगा तो 4 आपका रहें आपके पास हर इक वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचना स्टार्ट हो जाएगा अगर आप चाहते हैं इसके पीडियाप लेना तो टेलिग्राम पे जाए टेलिग्राम पे जाके टोपिक स्टेडि सर्च करिए उसके बाद आप जोइन कर लीजेगा और वहाँ से सारी पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं अपने दोस्तों को वीडियो को सेर करिएगा इससे पहले जितने भी वीडियोज अप्लोड हो चुकी हैं आप उनको भी देख सकते हैं वीडियो को देखने कर बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुबोग्